नमस्कार बच्चों, आशा करती हूँ आप सभी बच्चे स्वस्थ होंगे। मैं आपकी हिंदी शिक्षिका, आज मैं आपको एक नया अक्षर सिखाऊँगी। अ। आज का जो हमारा अक्षर है, वो है हमारा अ। अ अक्षर जो है, ये वर्णमाला के कुछ स्वरों में से एक है। अ से औरत। आइए हम इस अक्षर से शुरू होने वाले कुछ चित्रों को देखते हैं और आप उन चित्रों को मेरे साथ दोहराइए। औ से औरत, औ से औरत, औ से औज़ार, औ से औज़ार, औ से औषधि, औ से औषधि। एक बार पुनः, औ से औरत, औ से औज़ार, औ से औषधि। तो ये बच्चों हमारे कुछ चित्र थे जो कि अ स्वर से शुरू होते हैं। बच्चों, अब हम सीखेंगे कि हम कैसे अ अक्षर को लिखें। चलिए देखते हैं। सबसे पहले एक आधा गोला, एक और आधा गोला, एक रेखा, बड़ी रेखा, सीधी रेखा, फिर अ की मात्रा। अ की मात्रा के लिए पहले एक सीधी रेखा खींचते हैं, फिर उसके ऊपर एक तिरछी रेखा और छोटा सा गोला, एक और सीधी रेखा और छोटा सा गोला, फिर इसके ऊपर सीधी रेखा। एक बार और आधा गोला, एक और आधा गोला, बड़ी रेखा। It means this is a sleeping line and एक सीधी रेखा, it means this is a standing line. अब अ की मात्रा, एक सीधी रेखा, इसके बाद तिरछी रेखा, एक छोटा सा गोला, फिर तिरछी रेखा, एक छोटा सा गोला। यह है हमारा अक्षर अ। इसके बाद एक रेखा सीधी।
एक बार और देखते हैं। आधा गोला, एक और आधा गोला, एक रेखा, एक सीधी खड़ी रेखा, एक और सीधी खड़ी रेखा, एक तिरछी रेखा, छोटा सा गोल, एक और तिरछी रेखा और छोटा सा गोल। ये है हमारी औ की मात्रा। तो बच्चों, आज हमने जो नया स्वर सीखा है वो है हमारा औ से औरत, औ से औरत। बच्चों, आप इस वर्कशीट का अभ्यास करिए और बार-बार इस अक्षर को लिखिए। मैं आपसे अगले वीडियो में एक नए स्वर के साथ मिलूंगी। तब तक के लिए नमस्कार।